अरे गीता, तुम मेरे घर आई ये तो बहुत अच्छी बात है। वास्तव में मुझे इंटरनेट के बारे में कई महत्वपूर्ण बातों को समझने में तुमारी मदद की जरूरत है। देखो गीता, जब मुझे ट्रेन से कहीं जाना होता है, तो मुझे बहुत मुश्किल समय का सामना करना पड़ता है। गंटों इंतजार करना पड़ता है। और उसके बाद फिर फसलों की कीमत पता करने के लिए मुझे सरकारी कारेलय में घंटों लंबा उबाव इंतजार करना पड़ता है। अरे चाचा, क्या आपके समस्य यही है? यह जटिल नहीं है। आप वास्तव में ट्रेन टिकेट बुक और साथ ही साथ में फसलों की कीमत पता लगाने के लिए इंटरनेट का उपयोग कर सकते हैं। क्या यह समभव है? क्रिपया मुझे दिखाओ कि मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ। ठीक है, चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि आप अपने घर से ही फसलों की कीमत कैसे पता कर सकते हैं और रेलवे का टिकेट कैसे बुक कर आ सकते हैं। गीता, यह तो बहुत अच्छा है, मैं घर पर बैटकर फसलों की कीमत पता करने के लिए इंटरनेट का उपयोग कर सकता हूँ। निश्चित रूप से चाचा, यह एक जगह है जहां इंटरनेट भारत के किसानों को बहुत ज्यादा मदद कर सकता है। सच में, मुझे समझाईए, मैं अपने लाब के लिए इंटरनेट का उपयोग कैसे कर सकता हूँ। बेशक चाचा, पहले मैं आपको बता दूँं कि भारत का क्रिशी मंत्राल है किसानों तक पहुँचने के लिए इंटरनेट का उपयोग किस प्रकार कर रहा है। आप देखते हैं कि भारत की 70 प्रतीशत जन्संख्या ग्रामीनी क्षेत्रों में रहती है और क्रिशी और उससे जुड़े अन्य कामों पर निरभर है। इस पोर्टल के माध्यम से किसान थोक उत्पादन के लिए राश्व्यापी बाजार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे लिए तो ये अच्छी खबर है। क्रिपिया मुझे दिखाईए कि मैं इस साइट से राज्य के बाजार में चावल के थोक मूलिय कैसे पता कर सकता हूँ। जरूर बस इंचर्णों का पालन करो। पहले AG Market के वेब पेज www.agmarknet.nic.in पर जाएं। यदि आप उत्तर प्रदेश में चावल की कीमत चांचना चाहते हैं। तो प्रदर्शित पेज पर Market Bulletin खंड में निर्दिष्ट वस्तु का तिथिवार मूल्य Date-wise Prices for Specified Commodity लिंक पर क्लिक करें। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा। इस पेज में वर्ष और महीने को चुने जिसके लिए आप फसल की कीमत करना चाहते हैं। उसके बाद आपको राजे के नाम का चैन करने का विकल्प मिलेगा। सूची में आप उस राजे के नाम का चैन करें जिसकी जानकारी आपको चाहिए। यहां हम उत्तर प्रदेश का चैन करें। राजे का चैन करने पर एक और बॉक्स प्रकट होगा। जिसमें आपको जीन्स, कमोडिटी चैन करें। वस्तू की सुची में आप राइस, चावल पर क्लिक करें। एक बार चावल का चैन कर लेने के बाद सब्मिट बटन पर क्लिक करें। अब आप चुने गए माह की विभिन तारीखों के लिए उत्तर प्रदेश के विभिन क्रिशी बाजार में चावल की कीमतों की एक रिपोर्ट देखेंगे। क्या मैं भी इस साइट से बाजारों की सभी चीजों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकता हूँ। जरूर चाचा मैं आपको बताती हूँ कैसे। यदि आप बाजार की सभी चीजों की कीमत जानना चाहते हैं तो आप बुलेटिन खंड के मार्केट वाइज, कमोडिटी वाइज, डेली रिपोर्ट पर क्लिक करें। लिंक पर क्लिक करने पर आपको एक पेज जैसा दिखाया गया है पर ले जाया जाएगा। कैलेंडर से तारिक को चुने, तारिक का चैन करने पर राज्यों की सूची नीचे दिखाई देगी। सूची से राज्य की नाम का चैन करें यहाँ पर उत्तरप्रदेश चुना गया है और फिर सब्मिट बटन पर क्लिक करें स्क्रीन पर बाजारों की एक सूची दिखाई देगी जिस बाजार की कीमत जानना चाहते हूं उस बॉक्स को चेक करें फिर आप सब्मिट बटन पर क्लिक करें यदि आप एक से अधिक राज्यों का नाम चैन करना चाहते हैं तो कंट्रोल बटन को दबाए रखते हुए राज्यों के नाम पर क्लिक करें तब वेब साइट आपके द्वारा चैनित बाजारों की एक विस्तरित रिपूर्ट प्रदर्शित करेंगा अब आप मुझे इस साइट का उप्योग करके पंजाब राज्ये में मक्के की फसल का अधितन भाव पता करके दिखाएं जरूर मुझे कोशिस करने दें जरूर मुझे कोशिस करना बाले का पंजाब यूर्ट आपके विस्तरित करे दिखाएं बहुत अच्छी बात है, अब आपने सीख लिया है कि क्रॉप मार्केट में अध्यवदिक भाव कैसे प्राप्त करें, आप वेबसाइट पर उपलब्ध अन्य विकल्पों की तलाश कर सकते हैं, आजकल कई वेबसाइट उपलब्ध हैं, जिनके जरीए आप वर्तमान समय के सा साथ भूतकाल के मौसम के बारे में जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं, उनमें से कुछ महत्वपून वेबसाइट हैं, www.weatheronline.in और www.weatherforecastmap.com भारत में भू विज्ञान मंत्राले के अंतरगत आने वाला मौसम विज्ञान विभाग, मौसम संबंधी परिवेक्षनों और मौसम की भविश्यवानी के लिए जिम्मेदार है, संपून आकडे इसकी वेबसाइट www.imd.gov.in पर सुलब हैं, मैं इस साइट से जानकारी कैसे प्राप्त कर सकता हूं। www.imdavether.gov.in पर पुनह निर्देशित कर दिये जाएंगे। अब डिपार्टमेंटल वेबसाइट्स पर जाने के लिए इस पर टाप दें और फिर अपनी वर्यता के शहर पर क्लिक करें। आप संबंधित वेबसाइट पर पुनह निर्देशित हो जाएंगे। उधारन के ल प्रदर्शित होती है और अधिक जानकारी के लिए संबंधित लिंक पर क्लिक करें। इसी प्रकार होमपेज पर दर्शाय गए लिंकों पर क्लिक करके आप और जानकारी कोच सकते हैं। प्रतेक प्रश्न के लिए सही विकल पुचुने। सही है अच्छा प्रयाज। सही है अच्छा प्रयाज। सही है अच्छा प्रयाज। गीता क्या मैं इंटरनेट के द्वारा अपना बिजली वर टेलिफोन के बिल भी भर सकता हूँ। बिलकुल इस तरह के बिल आप इंटरनेट के द्वारा पर सकते हैं। मैं दिखाती हूँ कि आप कैसे भर सकते हैं। उप्योगी सेवाएं जैसे बिजली, पानी, गैस और फोन वे सेवाएं हैं जिनका उतपादन, ववितरन, स्थापित करना बहुत ही खर्चिला होता है। आजकल दुनिया भर में बहुत सारी एजिंसियां, पेपर रहित बिलिंग वव इलेक्ट्रोनिक भुकतान की सुविधा उपलब्द कराती हैं। इसने जीवन को बहुत ही आसान बना दिया है, क्यूंकि कोई चाहे ऑफिस में हो या घर पर बिलों का भुकतान ऑनलाइन कर सकता है। ज्यादा तर बिजली वितरन कमपनियों के पास बिलों का भुकतान ऑनलाइन प्राप्त करने की सुविधा है। बिजली विजली बिलों करने की ऑनलाइन प्रक्रिया। चलो अब मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि आप BSES दिली में ऑनलाइन बिजली के बिल का भुकतान कैसे कर सकते हैं। पहले BSES दिली की वेबसाइट www.bsesdillie.com पर जाएं। अब पेमिंट आप्शन पर जाएं और ऑनलाइन बुकतान करने के लिए डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग का चैन करें। निर्देशों को ध्यान पूर्वक पढ़ें और विकल्प Pay Now पर क्लिक करें। अब दियेगा इस्थान पर अपना CA नमबर भरें। आप अपना CA नमबर अपने बिजली के बिल की कागस प्रती के दाहिने हाथ के उपरी किनारे पर देख सकते हैं। फिर Go बटन पर क्लिक करें। अब भुकतान प्रिष्ट प्रकट होगा। भुकतान के धंग जैसे debit card या credit card का चैन करें। जब आप चैन कर लें तो भुकतान प्रक्रिया का अनुसरन करें। नोट यदि आप credit card का चैन करते हैं तो आपको अपने credit card का विवरन भरना होगा और बाकी की प्रक्रिया को पूर्ण करना होगा। नेट बैंकिंग का चैन के जाने की दशा में आपको उस bank का चैन करना होगा जिससे आप अपने बिल का भुकतान करना चाहते हैं। आपको आपके नेट बैंकिंग साइट पर ले जाया जाएगा जहां पर आपको भुकतान करने के लिए user ID और password भरना होगा। दीदी, क्या हम mobile phone को भी online recharge कर सकते हैं? हाँ जरूर, ऐसा करने के लिए अपने prepaid mobile को recharge करने के लिए बस निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले recharge it now वेबसाइट पर जाएं। अब mobile विकल्प पर क्लिक करें और उपलब्ध विकल्पों में से सेवा प्रदाता का चैन करें। इसके बाद अपना mobile नमबर लिखें और continue बटन को दबाएं। अब दो विकल्पों में से अपने प्लान के प्रकार का चैन करें और recharge राशी को भरें। और फिर continue बटन पर क्लिक करें। अब आपके mobile नमबर से संबंधित जानकारी दिखाई देगी। इसकी पुष्टी करें और तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चैन करें। यदि आप पंजिकरित उभ्भोगता हैं तो sign in बटन दबाएं। यदि आप पंजिकरित उभ्भोगता नहीं हैं लेकिन अपना पंजिकरन कराना चाहते हैं तो register बटन को दबाएं। यदि आप continue as guest बटन दबाते हैं तो समीप वर्ती सीन प्रकट होगी। अब अपनी जानकारी दर्ज करें और submit बटन दबाएं। अब भुकतान विकल्पों में से किसी एक का chain करें। किसी एक विकल्प पर chain करने के बाद बैंकों की सूची वाला एक drop-down box प्रकट होगा। उप्योक्त बैंक का chain करें और continue बटन को दबाएं। अब भुकतान का सारांश प्रकट होगा। पुष्टी करने के पच्छाद प्रोसीड बटन दबाएं। अब आपको अपने द्वारा चुने गए बैंक के payment gateway पर पुनह निर्देशित कर दिया जाएगा। अपना यूजर नाम व पास्वर्ट का प्रेयोग करके आवश्यक राशी का भुकतान करें। रोहन अब आप www.rechargeitnow.com वेबसाइट का प्रेयोग कर आप स्वेम अपना मुबाइल रीचाज करें। बिलकुल दीदी। Step 1. Login to Recharge It Now website. Step 2. Select the service provider and enter details. Step 3. Select plan type, enter the recharge amount and press continue button. Step 4. Select continue as guest. Step 5. Enter your mobile details and select payment option. Step 6. Select appropriate banks and pay the amount. Paytm website का प्रेयोग कर पोस्ट पेड मुबाइल का बिल भर सकते हैं। बस इन पदों का अनुसरन करें। पहला Paytm website पर जाएं। अब Bill Payments टाब पर जाएं और अपने पोस्ट पेड मुबाइल का बिल भरने के लिए Mobile बटन पर क्लिक करें। यहाँ पर आप अपना Mobile नमबर भरें। अपना Operator चुने और बिल की राशी दर्ज करें। उसके बाद Proceed पर क्लिक करें। अब आपके भुकतान का संक्षिप्त विवरन प्रदर्शित होगा। Proceed to Pay बटन पर क्लिक करें। अब Paytm में Sign In करें। यदि आप नए उपयोग करता हैं तो अपना Account बनाएं और फिर अपना Email ID, अथवा, Mobile नमबर और Paytm Password का प्रयोग कर Sign In करें। अब स्क्रीन पर बाई और दिये गए विकल्पों में से एक का प्रयोग करते हुए भुकतान करें। जब आप भुकतान पूर्ण कर लेंगे, आप सफलता पूर्वक अपना Mobile नमबर रिचार्ज कर लेंगे। गीता, क्या Cable TV के बिल का भुकतान भी कर सकते हैं। हाँ चाचा, आप कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कि आप Recharge It Now वेबसाइट का प्रयोग कर DTH को कैसे रिचार्ज कर सकते हैं। पहले www.rechargeitnow.com वेबसाइट पर जाएं। यहां Online Recharge सेक्षिन के तहत तीन विकल्प दिखेंगे। अपना DTH Recharge करने के लिए DTH बटन पर क्लिक करें। फिर अपने सर्विस प्रदाता का नाम अंकित करें। मालने कि हमने सर्विस प्रदाता के रूप में Tata Sky का चैन किया है। अब अपना उभुकता ID नंबर दर्ज करें और Continue बटन पर क्लिक करें। अब Tata Sky Plan की सार्णी दिखाई देगी। विशिष्ट पैक को सक्रिय करने के लिए Recharge राशी दर्ज करें। और फिर Continue बटन को दबाएं। अब DTH से संबंधित जानकारी प्रदर्शित होगी। इसकी पुष्टी करें और उपलब्ध तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प का चैन करें। यदि आप पंजिकरत उभुकता हैं और पंजिकरन नहीं चाहते हैं तो Continue as Guest विकल्प को दबाएं। यदि आप पंजिकरत उभुकता हैं तो Sign In बटन दबाएं। यदि आप पंजिकरत उभुकता नहीं हैं लेकिन अपना पंजिकरन कराना चाहते हैं तो Register बटन को दबाएं। यदि आप Continue as Guest बटन दबाते हैं तो सम्मीप वर्तिय स्क्रीन प्रकट होगी। अब अपनी जानकारी दर्ज करें और Submit बटन दबाएं। अब भुकतान के विकल्पों में से एक का चैन करें। किसी एक विकल्प पर चैन करने के बाद बैंकों की सूची वाला एक Drop Down Box प्रकट होगा। उप्योक्त बैंक का चैन करें और Continue बटन को दबाएं। अब भुकतान का सारांश प्रकट होगा। पुष्टी करने के पच्चात प्रोसीट बटन दबाएं। अब आपको अपने द्वारा चुने गए बैंक के Payment Gateway पर पुनह निर्देशित कर दिया जाएगा। अपना यूजर नाम वो पासवर्ट का प्रयूक करके आवश्यक राशी का भुकतान करें। मुझे विश्वास है कि अब आप लोगों के लिए अपने बिलों का भुकतान करना और मोबाइल फोन वो केबल टीवी नेटवर्क रीचार्ज करना आसान होगा। बेशक दीदी, यह बहुत उप्योगी है। हाँ गीता, यह जानकारी निश्चित रूप से हमारा काफी समय बचाएगी। यह बहुत अच्छा है। चलो, अब दोहराने के लिए एक गतिविधी में भाग लेते हैं। प्रतेख प्रश्ण के लिए सही विकल्प पर क्लिक करें। सही है, अच्छा प्रयास। सही नहीं है, क्रिप्या पुनह प्रयास करें। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। झाल झाल